अस्सलामुअलैकुम। हम बनाने वाले हैं आज चिकन चीज़ Panini sandwich, जिसके लिए मैंने डेढ़ कप मैदा ले लिया है। वन टेबलस्पून मिल्क पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो ना डालें। वन टीस्पून एक्टिव ईस्ट डाल देंगे। पाव चम्मच नमक और वन टीस्पून मैंने शुगर ली है, इनको भी डाल देंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे हम, या फिर आप बटर का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ऑयल को। तो ये देखिए ऑयल हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका सॉफ्ट डो गूंद लेंगे। आप चाहें तो दूध का भी यूज़ कर सकते हैं डो गूंदने के लिए। तो ये डो हमारा गूंद कर रेडी है। ऑयल लगा देंगे इस पर और इसको रेस्ट होने के लिए कवर करके रख देंगे एक से दो घंटे के लिए। तो डो हमारा जब तक रेस्ट हो रहा है तब तक हम फिलिंग बना लेते हैं। वन टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल गरम हो जाने के बाद एक छोटी सी प्याज ले ली है, उसको चॉप कर लिया है मैंने। प्याज ज़्यादा नहीं लेंगे, एक छोटी साइज़ की ली है मैंने। इसको हल्का सा गोल्डन कर लेंगे। तो ये देखिए प्याज हमारी गोल्डन हो चुकी है। ये मैंने टू फिफ्टी ग्राम्स चिकन लिया है, इसके छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। इनको भी हम डाल देंगे इसमें, बोनलेस चिकन है ये। और इसका पिंकिश ख़त्म होने तक कलर हम इसको भून लेंगे। तो ये देखिए पिंक कलर ख़त्म हो चुका है, चिकन गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें हमारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून मैंने पेपरिका पाउडर लिया है, ये काफ़ी तेज़ होता है, थोड़ा ही डालिए, और अगर नहीं है तो कश्मीरी मिर्ची डाल दें। हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, half teaspoon salt, half teaspoon black pepper और वन टीस्पून मैंने वाइट पेपर लिया है। अगर आपके पास वाइट पेपर नहीं है तो आप two teaspoon black pepper add कर दीजिए। तो मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें one teaspoon red chilli sauce डालेंगे। अगर आपके पास रेड चिली सॉस नहीं है तो ना डालें। और वन टीस्पून सोया सॉस डालेंगे।
Half teaspoon ginger garlic paste डालेंगे। अगर आपके पास जिंजर गार्लिक पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें विनेगर डाला है। तो इनको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म होने तक इसको मैंने थोड़ा भून लिया है लो फ्लेम पर। अब चॉप किए हुए मैंने शिमला मिर्च डाले हैं इसमें। अगर आपको नहीं पसंद शिमला मिर्च तो ना डालें। तो ये देखिए चिकन की फीलिंग हमारी बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। तो इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में कर देते हैं। तो ये देखिए दो घंटों के बाद डो हमारा राइज़ हो चुका है। इसको निकाल लेंगे हम बाहर। थोड़ा मैदा डस्ट करेंगे और इसके हम पार्ट कर लेंगे। मैं इसके तीन पार्ट कर रही हूँ और बड़े बड़े ही पेड़े रखने हैं आपको। तो इस तरीके से सबके पेड़े बना लेंगे हम और इस पर मैदा डस्ट करके इसको लंबा हमें बेल लेना है। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो ये देखिए इतना मोटा बेल लिया है मैंने, इसको साइड में रख देंगे और सेकंड वाला भी इसी तरह से बेल लेंगे। तो ये देखिए इसको भी मैंने बेल लिया है। थोड़ा ओवल शेप में बेलना है और थोड़ा मोटा ही रखना है। तो ये बेल दिए हैं मैंने। अब इनको कवर करके आधे घंटे के लिए या बीस मिनट के लिए रख दीजिए। तो ये पैन को मैंने लो फ्लेम पर गरम कर लिया है। अब हम इसमें हमने जो पनीनी ब्रेड बेल कर रखे थे उनको हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए मैंने 20 मिनट के लिए इसको रेस्ट दिया था, ये फूल चुके हैं, थोड़े राइज हो चुके हैं ये। अब इसको डाल देंगे हम पैन में। अब इसको कवर कर देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम रखनी है और इसको तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो ये देखिए ये फूल चुका है। अब इसकी साइड को पलटी कर देंगे हम। कलर भी आ चुका है और ये फूल भी चुका है। और दूसरी साइड पर भी कवर करके दो तीन मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुके हैं। इनको हम निकाल लेंगे प्लेट में।
ये तीसरा वाला भी बनकर रेडी है। तो हमारे तीनों पनीनी ब्रेड बनकर रेडी हो चुके हैं। कितने फ्लफ़ी और सॉफ्ट बने हैं ये, आप देख सकते हो। इसको हम सेंटर में से कट कर लेंगे, इसके दो हिस्से कर लेंगे। ये चिकन की फीलिंग है हमारी। और ये मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, मेरे क्यूब्स में है छोटे छोटे। अगर आपके क्यूब्स में नहीं है तो आप उसको श्रेड कर लीजिए। तो सबसे पहले हम एक पनीनी ब्रेड ले लेंगे और उसको नाइफ़ से सेंटर में कट कर लेंगे। दो हिस्सों में ये खुल जाए, इस तरीके से हमें इसमें कट लगा लेना है। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट और कितने अच्छे से हमने घर में इसको रेडी किया है। देख सकते हैं आप, अंदर से कच्चे भी नहीं हैं, बिल्कुल बेक हो चुके हैं अच्छी तरह से ये। सेकंड वाला भी मैं आपको कट करके बताती हूँ। तो ये देखिए, सेकंड वाला भी हमारा बहुत अच्छा बना है। तो पनीनी ब्रेड ले लेंगे। सबसे पहले हम उसमें चिकन की फीलिंग को डाल देंगे। ये मैंने मायो सॉस लिया है, इसकी रेसिपी मैंने लोडेड राइस की जो वीडियो है मेरी उसमें मैंने डाली है। अगर आपको ये मायो सॉस की रेसिपी चाहिए तो आप लोडेड राइस की वीडियो में जाकर देख सकते हैं। और ये सॉस इतना मज़े का होता है, आप इसको बर्गर में या फिर कोई भी सैंडविचेस में, Chicken sandwich में या किसी में भी आप इसको डालकर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है ये सॉस। तो मैंने चीज़ डाला है और इसको कवर कर दिया। तो ये देखिए ये बनकर रेडी है। अब सेकंड वाला भी मैं आपको बनाकर बताती हूँ। सबसे पहले चिकन की फीलिंग डालेंगे, फिर मायो सॉस डालेंगे इसमें, फिर मोज़रेला चीज़ डालेंगे। ये Cheese sandwich है तो चीज़ की क्वांटिटी हमें इसमें बहुत ज़्यादा रखनी है। अगर आपके पास चीज़ के स्लाइसेस हैं मोज़रेला के तो आप वो भी रख सकते हैं इसमें। तो हमारे पास पनीनी मेकर तो नहीं है तो हम ग्रिल पैन में इसको बना लेंगे। और अगर आपके पास ग्रिल पैन भी नहीं है तो आप तवे पर इसको सेक ले, कोई इशू नहीं है। टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, टेस्ट वैसा ही रहेगा इसका। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हम पकाएंगे। बटर डाला था मैंने, आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हैं। और चीज़ हमारा इसी में मेल्ट हो जाएगा। तो ये देखिए एक साइड बहुत ही अच्छे से ग्रिल के मार्क्स आ चुके हैं। आप इसको प्रेस करेंगे तो ही ग्रिल के निशान आएंगे इस पर। तो ये देखिए सैंडविच हमारा पनीनी बनकर रेडी है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है दिखने में। मैं आपको इसको तोड़कर बताती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सॉफ्ट और कितना चीज़ी बना है। आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी। तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा बनाकर। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।